नमस्कार दोस्तों, हाजिर हूं आज फिर एक नए वीडियो के साथ में। आज हम बात करेंगे eps 95 pension scheme के बारे में, उसके कुछ साइलेंट फीचर्स के बारे में, जिनके बारे में अधिकांश ईपीएफ या eps 95 pension के जो मेंबर है वो नहीं जानते हैं, उनको इस स्कीम के बारे में पता ही नहीं होता है। इससे पहले कि शुरू करें, आपको हमेशा की तरह अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। क्या है कि मैं समय समय पर ऐसे ही वीडियो ईपीएफ और ईएसआई से रिलेटेड टॉपिक और जो नए नए अपडेट आते हैं उन पे बनाता रहता हूं, तो आपको I think subscribe जरूर करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आसान भाषा में। देखो, मैं eps 95 pension scheme के साइलेंट फीचर्स के बारे में बात करूं उससे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि आखिर ये जो eps 95 pension scheme है ये होती क्या है। दोस्तों, ये स्कीम epfo की जो तीन स्कीम्स हैं उनमें से एक स्कीम है। epfo की जो तीन स्कीम, ईपीएफ यानी कि एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड, EDLI यानी कि employees deposit linked insurance scheme, और तीसरे नंबर की ये eps यानी कि एम्प्लॉइज pension स्कीम, जिसके बारे में अपन आज बात कर रहे हैं। इस स्कीम में eps 95 की जो pension स्कीम है, इसमें रिटायरमेंट के बाद में कुछ मंथली pension के रूप में पेमेंट अपने को epfo department की तरफ से मिलता है। अब समझते हैं इसके जो साइलेंट फीचर्स हैं वो। सबसे पहला दोस्तों, member pension upon superannuation at the age of 58 years। अब इसका आसान भाषा में दोस्तों मतलब ये हुआ कि जब मेंबर 58 ईयर की एज कंप्लीट कर लेता है, यानी कि 58 ईयर की एज में रिटायरमेंट होता है, तो उसको epfo department की तरफ से मंथली pension दी जाती है। और इसमें कुछ टर्म्स होती हैं, वो टर्म्स मैं आपको पहले ही बता दूं कि इसमें जो मंथली pension है उसमें कम से कम 10 साल की सर्विस होना जरूरी है, तभी आप जो ईपीएस के 95 pension जो स्कीम है, मंथली pension है, उसके लिए आप एलिजिबल होते हो। तो ये स्कीम हमेशा हर जगह ही लागू होगी, कुछ चीज़ों को छोड़कर, लेकिन मेजरली ये एलिजिबिलिटी होना जरूरी जरूरी है। अब सेकंड केस देखते हैं अपन।
Early member pension from age of 50 years only if unemployed. इसका आसान भाषा में दोस्तों मतलब ये हुआ कि कोई मेंबर जिसकी 58 ईयर की एज कंप्लीट हो चुकी है और वो भी 58 ईयर की एज कंप्लीट नहीं करके उससे पहले अगर pension लेना चाहता है तो pension उसको मंथली pension दी जाएगी। उसमें बस छोटी सी जो कंडीशन है वो यह है कि वो जो मेंबर है, वो जो पीएफ मेंबर है, वो कहीं पे भी काम नहीं कर रहा होना चाहिए, यानी कि वो unemployed होना चाहिए। इसका मतलब यह है कि उसका पीएफ नहीं कट रहा होना चाहिए, तब आप early pension शुरू कर सकते हो 58 जो 50 साल की उम्र हो जाती है तब। थर्ड केस आता है disablement pension on permanent and total disablement of member during service. इसका आसान भाषा में मतलब ये हुआ कि अगर सदस्य जो मेंबर है सर्विस के दौरान स्थायी और पूर्ण डिसेबलमेंट हो जाए, यानी कि पूर्ण डिसेबल हो जाए, विकलांग हो जाए, तो मेंबर को disablement pension epfo के द्वारा दी जाती है। दोस्तों फोर्थ केस आता है widow और widower pension on death of member including under first proviso to para 12 के अंदर 8 और pensioner. इसका आसान भाषा में मतलब ये हुआ दोस्तों कि मेंबर या जिसको pension मिल रही है, यानी कि मेंबर हो सकता है या वो pensioner हो सकता है, pensioner है, तो उसकी अगर डेथ हो जाए इन केस, तो जो उसकी विधवा या विधुर, जैसे अगर आदमी व्यक्ति मेल है तो उसकी जो वाइफ है वो विधवा कहलाएगी, और अगर मेंबर फीमेल है तो जो उसका हस्बैंड है वो विधुर कहलाएगा। विधवा है या विधुर है उनको इस बीच में मंथली pension उनको epfo डिपार्टमेंट की तरफ से दी जाएगी। फिफ्थ केस आता है दोस्तों, children pension for 2 children at a time till the age of 25 years on death of the member या pensioner. इसका मतलब ये हुआ दोस्तों, अगर मेंबर या pensioner की मृत्यु हो जाती है तो जो उनके बच्चे हैं, उनके बच्चों में अधिकतम 2 बच्चों को 25 साल की आयु होने तक epfo डिपार्टमेंट की तरफ से pension दी जाती है। सिक्स केस आता है दोस्तों, orphan pension to 2 orphan at a time till the age of 25 years on death of a member या pensioners when there is no spouse और और ऑन डेथ ऑफ स्पाउस। इसका मतलब यह हुआ दोस्तों, किसी सदस्य यानी किसी मेंबर या पेंशनर्स की डेथ होने पर बच्चों के माता पिता में से अगर कोई भी नहीं है तो जो अनाथ जो बच्चे हैं, अनाथ बच्चों में से चाहे से 3 हो लेकिन उनमें से मैक्सिमम 2 बच्चों को 25 साल की आयु होने तक epfo department की तरफ से orphan pension दी जाती है। सेवंथ केस जो आता है दोस्तों, डिसेबल्ड चिल्ड्रन और orphan pension for the entire life of the disabled child या ऑर्फन। इसका मतलब यह हुआ दोस्तों, अगर जो अनाथ बच्चा है, जो ऑर्फन चिल्ड्रंस हैं, वो विकलांग है, अगर इनकेस कोई डिसेबल्ड है या डिसेबलमेंट है उनकी बॉडी में, तो उनको पूरे जीवन भर के लिए epfo department की तरफ से वो pension दी जाएगी। एट्थ केस दोस्तों, nominee pension on death of member and paid for life to a person duly nominated by the member in case there is no family as defined under EPS 95 pension। दोस्तों इसका मतलब आसान भाषा में यह हुआ, मेंबर की डेथ होने के बाद अगर EPS 95 pension के अनुसार उसकी कोई फैमिली नहीं है तो मेंबर के द्वारा जो भी नॉमिनेटेड पर्सन है, जिसको भी मेंबर ने नॉमिनी बना रखा है, उस व्यक्ति को पूरे जीवन भर के लिए pension दी जाती है epfo department की तरफ से। नाइन्थ केस दोस्तों यह आता है, pension to dependent father और mother upon death of a member provided there is no family on nominee of the member. इसका मतलब दोस्तों आसान भाषा में यह हुआ कि अगर मेंबर की मृत्यु के समय मेंबर की कोई फैमिली नहीं है, यानी कि उसकी शादी नहीं हो रखी, और शादी नहीं हो रखी है तो वाइफ और बच्चे नहीं है, और दूसरी तरफ मेंबर ने अगर नॉमिनेशन भी नहीं कर रखा है, यानी कि अपनी तरफ से कोई नॉमिनी नहीं बना रखा है, तो वो जो pension मिलने वाली है वो किनको मिलेगी? वो जो pension मिलने वाली है वो उसके मदर या फादर में से किसी एक को वो पूरे जीवन भर के लिए pension मिल जाएगी। तो दोस्तों I hope ये जो जानकारी दी है वो बढ़िया लगी होगी, पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना नहीं भूले। दोस्तों ये काम की जानकारी है, आप अपने मित्रों के साथ में और किसी के साथ में भी शेयर कर सकते हो। शेयर करके बताओ उनको कि ये EPS 95 pension के फायदे हैं, साइलेंट फीचर्स हैं, इनके बारे में सबको बताओ, आप शेयर करो। और फिर भी कोई आपकी क्वेरी रह गई है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, हम उनका प्रत्येक कमेंट का जवाब देने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।